हेलो फ्रेंट्स वेलकम तू स्टडी मास्टर में हूँ अपका फ्रेंड जीयस राये तो फ्रेंट्स अगर आप लोग फर्स टाम आये हमारे चनल पर ताप उसको सब्सक्राइब कर लीजिए तरह साथ में बैल आइकन जुरूर दबले तक कि हमारी आने वाली हर वीडियो के प में वीडियो के संवरे चनल और अगर आप लोगों को चाहिए सार एक कोशिन का हमें इस एक्स्पेंशन आंसर चाहिए तो फिर आप बता दीजैंए फिरमाएंसी आरटी की जो बुक्स वो शुरू कर देते हैं आपको एक्स्पेंशन के साथ हर एक चीश्यस समझानी है चु जरू करते हैं और आप लोग नीचे कमेंट जरूर कीज़ेगा कि आपको वीडियो कैसे लगी और आगर आपको किसी कोशन का अंसर पता है तो प्लीज नीचे कमेंट कर देना चलिए पहला कुशन शुरू करते हैं नीमिलिक्त यूगमों में से कौन सा यूगम सुमेलित नहीं है एक साइड नेम है साइटिस के रूसी साइड उनने क्या की चीज खोज की तो रंटन जी ने एक्सरे की खोज की नीटन ने गुर्तव का नियम खोजा फेराडे ने गैसों क यह गलत है चलिए फ्रेंट्स नेक्स्ट कॉश्छन पिर्थवी के चारों और घूमती पिर्थवी सुरया की चारों और घूमती है इस बात की खोज किस पहग्यानिक ने की थी कॉपर निकस जेम्स आरकेनाइट मार्कोनी एंड जे कैल पर तो इसका जो फ्रेंट्स राइट मैं आपको बता देता हूँ कौन सा very important question है और कौन सा आप लोग अगर फोड़ के जाना चाहिए तो छोड़ के भी जा सकते हूँ की खोज किस ने की थी तो इसमें और option जी रिखा है राइट आंसर है विल्यम हॉर्वे ने तो रक्त परी संचरन की खोज विल्यम हॉर्वे ने की थी तो friends मेरे पास मैं आपको 1000 questions का जो है मेरे पास data है 1000 questions का तो आपको सारे questions daily आपको अगर आप चाहेंगे तो 2020 करा दूँगा तो 50-50 में आपको रोजाना करवा दूँगा इससे कि आपकी revision भी होते रहेंगी और आपको याद भी होते रहेंगी और friends questions इनी में से आते हैं क्योंकि हर exam के अंदर आपको बता दूँग कि 15-20 questions general science के रहते हैं जो हमारे general daily life में use होते हैं तो please इनको छोड़के मत जाईएग और pressure cooker Alexander training ने तो इसमें जो राइट है वो यह जो तीनों यह ठीक है और यह जो था यह गलत है तो याद रखिए तो इन तीनों को अच्छे से आप लोग याद कर लेना कि इन तीनों की खोजिस ने की थी फोटो वाल्टिक प्रभाव की अब धारना किस ने दी थी तो आप लोग देख सकते हैं बहुत easy question और बहुत important question और फ्रेंड इसका आंसर है चलिए friends पहले मैंने day wise करवाने का फैसला किया था कि हर दिन आपको 10 question दूँगा लेकिन अभी क्या exam सरपर है तो जल्दी आपको general science के कबर करवाने पढ़ेंगे अब लिए गर्षन के बल के संबंद में निमे लिखत कत्रों पर विजार करें यह वैबल है जिसमें ठोस स्तावं पर तर्लप दार्थों की पर्तों और समगरी तत्वों एक दूसरे के खिलाफ सापेक्ष कती विलोत होता है दूसरा है जब धरातल में एक दूसरे से संपर्क होता है तो दोनों सतावों की बीच घर्षन से तापिय उर्जा में गतीज उर्जा बनती है तो आप लोग उसको भी नौड़ान कर सकते हैं एक्जाम के अंदर सीधा कोशन आ सकता है ये एक्स यूपयस इक अंदर ऐसे कोशन आ जाते हैं निमलिक्त में से कवंसी घर्षन के परकार की सही परिवाशा है तो घर्षन के परिवार की देख लिए शुश घर्षन में दो घर्षन दो ठोस ताउं में विवाजित हो जाता है तो इसमें जो आप रिति के बारे में कौन सा कथन सही है तो आप रिति के बारे में देख लिए पढ़ लेते हैं आपर कौन कौन सा आप्शन दे रखे हैं यह है वै तरंगे हैं जो एक सम्में में दी गई राशी में एक जगह पारित करती हैं दूसरा इसे हर्च इकाई के रूप में मापा जाता है जिसे 19 सदी के जर्मन भौतिक शाहिस्तरी हैंरिक रोडॉल्फ हर्ट के समान में रखा जाता है उपलोक में से कौन सा कथन सही है चलिए इसमें दो कथन दे रहे हैं फ्रेंट्स उसमें जो है दोनो पर जाता है कि बोध 1 & 2 सही होते रहे हैं लेकर एक्जाम के निदर आहिसा नियुता है जाता है अ quieres Ici होती है और एक रही कर रहे है अगर आप लोग यहाद से पड़ा किजिए यहां बोध 1 & 2 तो यहींगा ऐसा कुछ नहीं होता है वहाँ पर ऐसा दुखह नहीं चलता निमिलिक्त में से कौन सा कतन आयाम के बारे में सही है यह अदिक्तम विस्थापन या एक दूरी पर शरीर को एक बिंदू से ले जाने या उसके संतूलन की स्थिति को मापने वाली लहर है या कमपन पत की लंबाई का एक से डेट गुना बराबर है तो प्रोक्त में से कौन सा कतन सही है चलिए इसमें हाँ ओनली वन, ओनली टू, बोथ वान और टू, आल आप दवाओ तो जो राइट आंसर वह बोथ वान और टू तो फिर से वही होगा कि पहला और दूसरा दोनों ठीक है तो थोड़ा ध्यान रखिए निमिलिक्त कतनों में से कौन सा परकाश यूप्त तिर्पता के बारे में तिवर्ता के बारे में सही है यह ठोसकन परती काई की एक विशेश दिशा में एक परकाश त्रोच से उसर्जित तरंग धहर्या बाद्या भारी शक्ति को मापनिका उपाई है चमकदार तरपता की SI एकाई केंडलम CD है एक मुल्या एकाईया है तो इसमें है only A D है A and B दोनों तो इसका right answer A and B दोनों तो यह दोनों इसके बारे में ठीक है तो आप लोग जुरूर याद रखिए important है यह काफी important question है यह repeat हुआ question है निमी लिख्त कत्रों में से कौन अपसारी lens के अपवरतन निमों के बारे में सही है अपसारी lens की मुख्या धूरी के समानतर किर्णों की कोई भी घटना lens के माद्यम से अपरिवर्तित और केंदर बिंदू के साथ माद्यम से अपरिवर्तित होती है c है a and b don't know और d है none of the world उसमें जो right answer वो है a and b don't know तो अब सरी lens के बारे में यह दोनों statement अच्छे से याद कर लीजिए यह statement exam के अंदर क्या होगा इसमें जो थोड़ा सा बतल जेंगे तो आपको क्या होगा कि आप फिर भी a and b दोनों लोगा कर आजएंगे और question सेम आएगा friends तो यह जो मैं आपको बता रहा हूँ कि यह जो question set है यह जितने भी पुराणे exams के अंदर science के question पूछे गए हैं या फिर जो current affairs से question बन रहे हैं उनमें से सभी मैं आपके लिए बना कर वो लाया हूँ तो लिए next time निमलिक्त में से कौन सा कथन तार की चमक के बारे में सही नहीं है चमकते तारों का वेगैनिक नाम है हम उन्हें पिरस्वी किस ताय से देख सकते हैं क्योंकि हम उन्हें वाई मंदल की आशांत मोटी पर्तों के माधियम से देख सकते हैं तो प्रोक्त में से कौन सा कथन सही है तो आप वीडियो को पोस करके देख लिया कीजिए अगर कुछ सनी समझे है थोड़ा बैट कर लिया कीजिए और आप इसको सैटिंग में जाके इसकी मतलब की स्पीड है वो कम ज़्यादा भी कर सकते है निमलिक्त में से कौन सा कथन चिपचिपाहट के बारे में सही नहीं है तो यह जान की नहीं है यह है कतरनी तनाव या तन्यम तनाव द्वारा कर्मिक विरूपन करने के लिए इतने परतिलोद का एक उपाई है इसे आम तोर पर डाइन या सेंटीमेटर में मापा जाता है तो यह उप्शन इसमें जो है यह गलत है यह तनाव या एक विक्रित प्रभाव को रोकने के लिए शरीर की एक शमता होती है और जब तनाव खत्म हो जाता है यह अपने प्रभाव कार्य आकरती में लौड जाती तो यह बिल्कुल ठीक है तो इसमें जो यह जो फ्रेंट्स बी ऑप्शन ठीक है लेकिन हमें तुझा सही नहीं है जूदना है तो हमारा A सही नहीं है तो हम इसको right answer हमारा A होगा चलिए next question निमिलिक्ट में से कौन सी radar की संपत्ती है जलमगन पंडूवियों का पता लगाने की एक radio receiver में संकेतों को प्राप्ट करने की भूस्ति रूप ग्रहों का पता लगाने की या फिर हवाई जाज जैसी वस्तों की लेके देखेंगे तो आपको question एक वर आप लिखेंगे फिर पढ़ेंगे तो आपको अच्छे से यार हो जाएंगे नहीं तो आप लोग सुनकर भी काम चला सकते हैं आपको वीडियो को पोस्ट कर सकते हैं screenshot ले सकते हैं जैसे आप चाहिए वैसा आप कर सकते हैं अपने हसाब से कर सकते हैं वीडियो का अच्छा लगए बता दीचे और इसको शेयर जरूर करें किसी फ्रेंड के साथ और जो लोग फ्रेंड्स मेरी वीडियो शेयर करते हैं बहुत बहुत थैंक्यू जुनों चैनल को subscribe थेंक्यू so much so being with us मैं आपकी पुरी-पुरी help करूँगा, जितना भी material बन पड़ेगा, मैं आपके लिए provide करा हूँगा, चलिए friends, thank you so much, इसका next part, कल फिर upload कर दे जाएगा, thank you so much friends, take care, bye bye, God bless you all.